हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हम यूपीसीए के ट्रायल के registration form है वो कहां से ले सकते हैं और कैसे हमें उसके बारे में पता चल सकता है और कैसे हम फिल कर सकते हैं यूपीसीए के registration form. तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा पूरी इंफॉर्मेशन एंड तक और मैं आपको Link भी दे दूंगा, आप वहां से जाकर यूपीसीए के registration form ले सकते हो। तो गाइस वीडियो को बिल्कुल एक सेकंड भी मिस मत करना, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो गाइस वीडियो को लाइक कर दें और गाइस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो गाइस जैसे कि आप सबको पता है कि यूपीसीए के registration शुरू हो चुके हैं इसी मंथ। तो गाइस अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि हम यूपीसीए की जो registration form है वो कहां से लें। ये सबसे बड़ी दिक्कत अब आ रही है प्लेयरों को। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि यूपीसीए के जो registration होने वाले हैं इस साल वो ऑफलाइन होने वाले हैं। जी हाँ गाइस, ऑफलाइन होने वाले हैं और आप इन्हें ऑफलाइन ही रजिस्टर्ड कर सकते हैं। वो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे। तो गाइस अब आपने जैसे यूपीसीए की वेबसाइट खोल ली तो आपने डिस्ट्रिक्ट पर जाना है, तो वहां पर आपको बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट की वहां पर आपको वेबसाइट मिलेगी, यानी कि आपकी डिस्ट्रिक्ट की जो क्रिकेट एसोसिएशन है उनकी वेबसाइट आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि Allahabad cricket association, Aligarh sports association और भी गाइस बहुत सारे जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उनकी आपको यहाँ पर वेबसाइट देखने को मिलेगी। तो आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हो यूपी के, जैसे कि बाराबंकी, बरेली और भी बहुत सारे जो डिस्ट्रिक्ट हैं, तो आप उनमें से अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करके उन पर आप कांटेक्ट कर सकते हो। उनके जो वेबसाइट है या उनका जो ईमेल आईडी है वहां पर आप जाकर कांटेक्ट कर सकते हो, आपको registration form मिल जाएंगे। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि registration form कैसे मिलेंगे, और अगर आपको registration form फिल नहीं करना आता तो मैं आपको Link डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अपनी वीडियो का, तो आप वहां जाकर देख सकते हो और, और भी स्टेट के वहां पर आपको registration form मिल जाएंगे। तो गाइस मैं आपको बता दूं ये कौन सी एज ग्रुप के होने वाले हैं जो registration ये अंडर 16 के होने वाले हैं, यानी कि डिस्ट्रिक्ट के, तो आप इनमें जरूर जाकर registration करें। ऑफलाइन registration है तो आप इन्हें ध्यान से जरूर भरें, जो भी इनमें रिक्वायरमेंट लिखी गई है उन्हें आप ध्यान से पढ़ के फिल करें ताकि आपको आगे कोई दिक्कत ना हो। तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। Registration में आपके डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, आपका जो बर्थ सर्टिफिकेट है वो लगेगा, आपका जो आधार कार्ड है वो लगेगा, पैन कार्ड अगर है तो वो भी, और आपके स्कूल की जो मार्कशीट है वो, और आपका स्कूल का जो आईडी कार्ड। मैं हर वीडियो में ये बताता हूं, तो आप ये चीजें जरूर वहां पर लेके जाएं। तो गाइस जल्दी से जाइए यूपीसीए की वेबसाइट पर और अपने डिस्ट्रिक्ट की क्रिकेट एसोसिएशन के कॉन्टैक्ट पर जाइए और वहां पर आप अपना जो registration form है वो ले सकते हैं। तो गाइस आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं, और गाइस आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से है वो भी कमेंट में जरूर लिखें, और गाइस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।